चलिए एक एग्जांपल की मदद से मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं कि आप कैसे किसी भी इंसिडेंट को अपनी Diary में एंट्री करोगे। ठीक है, today you went to the park where you saw that two boys were fighting with each other. आज आप पार्क गए थे जहां आपने देखा कि दो लड़के आपस में लड़ रहे थे। ठीक है, अब जब दो लड़के आपस में लड़ रहे थे, जाहिर सी बात है कुछ ना कुछ तो हुआ होगा वहां पर, बहुत सारे रीजंस भी रहे होंगे लड़ाई के पीछे के, झगड़ा के पीछे के, तो आपने उनको समझाया बुझाया होगा। तो ये इंसिडेंट आपकी आंखों के सामने हुआ सुबह सुबह। अब रात को आपको अपनी Diary में इसी इंसिडेंट को लिखना है। ठीक है, तो चलिए आइए मैं आपको बताता हूँ कैसे आप लिखोगे। सबसे पहले आपको फॉर्मेट बनाना है, तो फॉर्मेट तो ये फिक्स्ड है, आपने डेट लिखना है, है ना, डेट लिखना है, फिर डे लिखना है और फिर आपको टाइम लिखना है। अगर आप एग्जाम्स में लिख रहे हैं तो आपको देखना पड़ेगा क्या क्वेश्चन में डेट दिया हुआ है, तो उसी हिसाब से आप लिखेंगे। और अगर आप नॉर्मली अपने इंसिडेंट को लिख रहे हो तो आपको इसी तरह का फॉर्मेट यूज करना है, जिस दिन, अ, जो घटना हुई है उसका डेट और उसका डे, नेम ऑफ डे और टाइमिंग आप लिख सकते हो जिस समय आप Diary लिख रहे हो। ठीक है, उसके बाद यहां पर आपने टाइटल दे दिया, two boys were fighting in the park. Dear diary, भाई डियर Diary तो आपको लिखना भूलना ही नहीं है। डियर Diary का मतलब ये होता है प्रिय Diary. ठीक है, डियर Diary आपको लिखना है। चलिए ये आपने बना लिया फॉर्मेट। अब देखो लिखोगे आप कैसे। Today I went to the park for running, today I went to the park for running. ठीक है, आज मैं पार्क गया था रनिंग करने के लिए। After running I was sitting in the grass, मतलब दौड़ने के बाद, रनिंग करने के बाद मैं घास पर बैठ गया। ठीक है, suddenly I heard the noise of crying, अचानक मैंने रोने की आवाज सुनी। ठीक है, I got up and looked back, मैं खड़ा हुआ या मैं उठा और मैंने पीछे देखा। Two boys were fighting with each other badly, दो लड़के आपस में लड़ रहे थे बुरी तरह से। ठीक है, two boys were fighting with each other badly. I went there and asked them to stop fighting, मैं वहां गया और उनसे कहा कि लड़ाई रोक दो। They stopped and came to me, वे रुके और मेरे पास आए। I asked them to sit in the grass, मैंने उनसे कहा कि आप घास पर बैठो, मतलब मैंने उनसे कहा कि घास पर बैठो क्योंकि मैं भी घास पर ही बैठा हुआ था। ठीक है, I asked them to sit in the grass. They sat and started telling me about the reasons behind their fighting. वे बैठे मेरे साथ और मुझे बताया लड़ाई के पीछे का रीजन। ठीक है।
The main reason was of fighting that who would bat first, मतलब जो लड़ाई का जो मेन रीजन था वो था कि भैया बैटिंग कौन करेगा पहले, मतलब बल्लेबाजी पहले कौन करेगा, ठीक है, बल्लेबाजी पहले कौन करेगा। आफ्टर हियरिंग देम, उन्हें सुनने के बाद I suggested them to toss, मैंने उन्हें सलाह दिया कि भैया सिक्का उछालो, मतलब टॉस करो। दे एग्रीड एंड टॉस्ड, वे सहमत हुए और टॉस्ड किया, ठीक है। One of them chose batting and other bowling, मतलब उनमें से एक ने बैटिंग चुना और दूसरे ने बॉलिंग चुना, ठीक है। They became happy and started playing, वे खुश हो गए और खेलना शुरू कर दिया। After some time they came to me and thanked, कुछ समय के बाद वे मेरे पास आए, उन्होंने मुझे शुक्रिया कहा, ठीक है। After that I came home and got ready for office and left for office, ठीक है। और नीचे में अपना नाम लिख दिया, अपना अपना नाम लिख दिया, मतलब रवि, मैंने नाम लिख दिया रवि, ठीक है। क्वेश्चन में आपको कोई दूसरा नाम मिल सकता है, और अगर आप स्टूडेंट नहीं हो, आपको एग्जाम्स में नहीं लिखना है तो, तो ये तो नेचुरल चीज़ है, आप अपना ही नाम लिखोगे, ठीक है। तो यहाँ पर आपने क्या देखा, एक इंसिडेंट को डायरी में हमने एंट्री कर लिया, ठीक है। यहाँ पर हमने क्या किया, ग्रामर का एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट यूज किया, सिंपल सा कॉन्सेप्ट जिसको English में कहा जाता है पास्ट इंडेफिनिट, ठीक है। और एक कॉन्सेप्ट यहाँ पर यूज हुआ था, देखो the boys were, the boys were fighting, ये जो कॉन्सेप्ट है ये कॉन्सेप्ट है पास्ट कंटिन्यूअस का, ठीक है, पास्ट कंटिन्यूअस का ये कॉन्सेप्ट है। आप पास्ट इंडेफिनिट और पास्ट कंटिन्यूअस वाली क्लास को जरूर अटेंड कर लीजिए, ठीक है। देखिए सक्सेसफुल लोगों की ये एक बेहतरीन हैबिट होती है Diary Entry करने की। आप रोज डायरी लिखिए, आप रोज डायरी लिखिए, सुबह से लेकर रात तक जो भी आपने किया आप डायरी में जरूर एंट्री कीजिए, ठीक है। कहीं पे आप किसी इवेंट में गए हो तो भी आप डायरी में एंट्री कीजिए। आने के बाद आपके सामने कोई इंसिडेंट हुआ है तो आप इसी फॉर्मेट में आप अपनी डायरी में एंट्री कर सकते हैं। आप ऐसे कह सकते हो, आप हाईवे में जा रहे थे, आपने देखा दो लोग कार से उतरे और दोनों आपस में लड़ना स्टार्ट कर दिए, एक दूसरे को गाली गलौज करना स्टार्ट कर दिए। इसी फॉर्मेट में आपको वो जो इंसिडेंट है उसको एंट्री करना है, ठीक है। तो मैंने चार, लगभग चार क्लासेस Diary Entry से रिलेटेड आपके लिए है। प्लेलिस्ट में आप जाइए, english राइटिंग स्किल से रिलेटेड सारी वीडियोस को देखिए। देखिए अगर आप English सीखना चाहते हो तो चारों चीज़ों पे फोकस करना पड़ेगा, राइटिंग, रीडिंग, लिसनिंग और स्पीकिंग, ठीक है। अगर कोई बच्चा कहता है मैं सिर्फ English बोलूँगा, मुझे केवल बोलना सीखना है, तो मैं आपको बता दूं आपको लिखना भी सीखना पड़ेगा। तो चाहे आप लिखो या बोलो, दोनों ही लगभग लगभग क्या है, सेम ही होता है। आपको English आएगी तभी आप लिख पाओगे, आपको English आएगी तभी आप English में बोल पाओगे। और हाँ, ग्रामर की क्लासेस को इग्नोर बिल्कुल आप ना करें। मैंने पूरा का पूरा 60 डेज का फ्री ग्रामर की क्लासेस को रिकॉर्ड करके यूट्यूब पर अपलोड कर दिया है। आप प्लेलिस्ट में जाइए, आप सारी क्लासेस को अटेंड कीजिए और जो उसमें मैंने तरीका बताया आपको आप फॉलो कीजिए। डेफिनेटली आपकी English बहुत अच्छी हो जाएगी और Writing Skill में आपका बहुत ही ज़्यादा इंप्रूवमेंट होने लगेगा। चलिए फिर आपसे मिलते हैं अगली क्लास में पूरी एनर्जी के साथ, पूरे एक्साइटमेंट के साथ। Thank you for joining us, take care of you and your loving family. जय हिंद।